विश्वास और घमण में बहुत कम फ़र्ग है मैं कर सकता हूँ, ये मेरा विश्वास है सिर्फ मैं ही कर सकता हूँ, ये मेरा घमण विश्वास की हमें जुरूरत है इसे अपने पास रखे कैसी होगी, नोवल की कहानी से बनाई जा रही फिल्म मोगुल, किस की कहानी से जुड़ी होगी ये फिल्म कौन होगा इस मूवी के लीड रोल में सो हलो गाइस, वेलकम बाक तो ये फेवरिट यूट्यूब चानल बॉलीग्राद स्टूडियोज और मैं हूँ आपकी होस्ट इन दोस्ट स्वातितवारी तो दोस्तों मोगुल एक अपकमिंग फिल्म है जो रियल बेस्ट कहानी पे बनाई जा रही है सूत्रों के अनुसार इस फिल्म में हमें 1990s का एरा दिखाई देगा इस फिल्म में हमें डोंगरी से जाने माने डॉन दाउद इब्राहिम का किरदार भी नजर आएगा इस फिल्म को डिरेक्ट करेंगे सुभाष कपूर और ये फिल्म को प्रोड्यूस भूशन कुमार करेंगे इस फिल्म में हमें मुंबई माफिया दिखाई देगी और 1990s के दौर में बनी घटनाओ से जोड़ी कई बातें हमें जानने को मिलेंगी 1990s का एरा फिल्म इंडस्ट्री के लिए एक नया मोर था क्योंकि नए कलाकार, नए डिरेक्टर और प्रेडूसर फिल्म इंडस्ट्री से जोड़ रहे थे और इंडस्ट्री को आगे ले जा रहे थे इस समय माफिया का फिल्म इंडस्ट्री में एक बड़ा हाथ था लेकिन मुंबई ब्लास्ट के बाद पुलिस फोर्स ने मिलकर कई सारे गुंडों को सज़ा दिलवाई और धीरे धीरे माफिया की दहशत खत्म हो गई लेकिन ये फिल्म इस सब काम होने से पहले की है जब मुंबई में माफिया राज था जी हाँ ये फिल्म एक सची कहानी पर आधारित है और ये किसी और की नहीं लेकिन 1990 के बहुत बड़े प्रोड्यूसर गुल्शन कुमार की है गुल्शन कुमार की उस दौर में हत्या हो गई थी लेकिन उन्होंने अपनी लेगसी को आज भी बरकरार रखा है गुल्शन कुमार के प्रोडक्शन हाउस का नाम टी सीरीज है जो आज भी जोरो शोरो से चल रहा है और बहुत सारे ब्लॉकबस्टर गाने और फिल्में प्रोड्यूस कर रहा है गुलशन कुमार पे बनाई जा रही ये फिल्म का नाम मोगुल है और ये फिल्म उनके बेटे भूशन कुमार खुद प्रिड्यूस करेंगे इस फिल्म में हमें गुल SHINT कुमार का रोल करते नजर आएंगे हमारे पॉफक्शनिस्ट आमिर खांग और उनके opposite में होगी मोनी रोई जो उनकी पतनी का किर्दार निभाएंगी इस फिल्म में हमें गुल्शन ग्रोवर आज दाउद इब्राहिम का रोल करते हुए नजर आएंगे इस फिल्म का आमिर के फैंस को काफी बेसबरी से इंतिजार होगा आमिर जो मिस्टर पॉफेक्शनिस्ट के नाम से जाने जाते हैं उनका पिछला प्रोजेक्ट एक बहुत बड़ा फ्लॉप था और किर्दार को ध्यान में रखते हुए आमिर का इस फिल्म में अच्छा प्रदर्शन देने का प्रेशर और भी बढ़ जाएगा बूशन के साथ हमें आमिर की एक्स वाइफ किरन राओ भी इस फिल्म को प्रोड्यूस करती नजर आएंगी हाल में आमिर खान फिल्म लाल सिंग चद्धा को राप अप कर रहे हैं और उन्होंने अगली फिल्म मोगुल के लिए कमर कसली है तो दोस्तों आप कितने एक्साइटेड हैं मोगुल को देखने के लिए हमें कमेंट में जरूर बताएं हम फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ आप सभी तब तक खुश रहें सेफ रहें और जाते जाते बॉलीग्रास टूडियोज को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें